Bigg Boss 18 के लेटेस्ट एपिसोड में टाइम्स गॉड के नाम से मशहूर विवियन डिसेना के पास नौ घर वालों को नॉमिनेट करने का अधिकार था। उन्होंने अपने दोस्तों को छोड़कर सभी को रणनीति के रूप से नॉमिनेट किया। कहानी में ट्विस्ट तब आया जब बिग बॉस ने खुलासा किया कि नॉमिनेट किए गए कुछ कंटेस्टेंट को उन्हें मिले वोटों के आधार पर बचाया जाएगा। इस हफ्ते के लिए नॉमिनेट किए गए कंटेस्टेंट हैं चाहत पांडे, सारा खान, अरफीन खान और तजिंदर बग्गा। एक बातचीत में अविनाश, ईशा और एलिस ने अनुमान लगाया कि नॉमिनेशन के कारण सारा का व्यवहार बदल सकता है। इसी बीच सारा ने तीनों की दोस्ती का मजाक उड़ाते हुए कहा, ये सिर्फ पति पत्नी और वो और साथ में देवर है। बाद में शिल्पा और उनके पति अरफीन से बातचीत के दौरान सारा ने खुलासा किया कि विवियन डिसेना की पत्नी रही वहाबजी दोराबजी ने उन्हें चेतावनी दी थी कि विवियन उनके साथ कैसा व्यवहार करेगा, लेकिन उन्होंने कभी उनकी बातों पर भरोसा नहीं किया। सारा ने कहा, मुझे वहाबजी ने कहा था कि इसकी एक्स के कैसे इंसान है ये, इसने कितना तंग किया था उसे, लेकिन मैंने उसकी बात नहीं मानी। इसके बाद शिल्पा ने सारा से इस टॉपिक पर कुछ भी कहने से मना कर दिया क्योंकि ऐसा करने की अनुमति नहीं है और उन्होंने इस बातचीत से दूरी बनाना बेहतर समझा और बाद में वो विवियन के बिस्तर पर बैठी हुई दिखाई दी।
Tatkal News Live के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।